नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Parikshita Academy. और आज हम बात करने वाले हैं असहयोग आंदोलन 1920 के बारे में। ये हमारा वीडियो जो है मध्य प्रदेश के ऊपर बेस्ड है। MPPSC, एमपी पुलिस या व्यापम का जितना भी एग्ज़ाम है उन सभी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। और मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता आंदोलन की सीरीज़ का यह हमारा फोर्थ लेक्चर है। इसके पहले हम मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में 1818 का भील विद्रोह और 1824 में जो नरसिंहगढ़ के राजकुमार थे कुंवर चैन सिंह, उन्होंने जो अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह किया था उसके बारे में बात की थी। वीडियो दो में हमने सबसे इम्पॉर्टेंट जो है बुंदेला विद्रोह के बारे में बात की थी। MPPSC 2019 में यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। तीसरे वीडियो में हमने अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के बारे में चर्चा की थी और आज का हमारे फोर्थ लेक्चर में हम सिवनी सत्याग्रह जो कि 1916 में हुआ था और असहयोग आंदोलन जो मध्य प्रदेश के साथ संपूर्ण भारत में हुआ था उसके बारे में बात करेंगे। फिर से आपसे कहना चाहेंगे कि ये वाला जो असहयोग आंदोलन है हमारा, इसमें मुख्य जो टारगेट है वो मध्य प्रदेश ही रहेगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहेंगे दोस्तों कि आज ही हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, जिससे आपको उपयोगी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो आपके लिए मददगार साबित होंगे। और अगर आपको हमारा वीडियो या कंटेंट समझ में आता है, पसंद आता है, तो आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं, या आपको किसी प्रकार की आ, कुछ एरर नज़र आती है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो बिल्कुल हम आगे बढ़ते हैं और असहयोग आंदोलन के बारे में चर्चा करते हैं। इसके पहले आपको एक मुख्य बातें बताना चाहेंगे कि हमारे मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में जो प्रमुख आंदोलन हुए हैं उसके बारे में हम देख रहे हैं। आ, अगर हम आपसे बात करें कि आपने MPPSC Pre का जो है सिलेबस देखा होगा, जिसमें कि आ, हमें आ, जो है साफ तौर पे सिलेबस में आ, शो कर रखा है कि हमें मध्य प्रदेश के अंदर होने वाले स्वतंत्रता आंदोलनों को देखना है। और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पेपर वन जो है उसमें इसके बारे में दे रखा है, अर्थात हमको इसको विस्तार से ही पढ़ना है। और चूँकि ये स्वतंत्रता आंदोलन है, इसके अलावा ये विभिन्न एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं, तो हम इसी सीरीज़ में 1818 में हमने भील विद्रोह, कुंवर चैन सिंह, ये क्रमशः जो है इतने पॉइंट हम हमारे प्रीवियस वीडियो में समझ चुके हैं। अगर आप एकदम पॉइंट से, एकदम स्टार्टिंग से समझना चाहते हैं तो I think आपको सबसे पहले इन वीडियो को विजिट करना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे आज 1916 में सिवनी सत्याग्रह की और असहयोग आंदोलन की जो 1920 में हुआ था।
इसके बाद हम दूसरे वीडियोस लेके आएंगे इसके बाद के पार्ट्स में, झंडा सत्याग्रह, नमक सत्याग्रह, जंगल सत्याग्रह, या हम कहें इसी के समय में जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था उसके बारे में बात करेंगे। चरण पादुका नरसंहार, इसके बारे में भी पीएससी ने क्वेश्चन पूछा है। पंजाब मेल हत्याकांड, सोहावल का नरसंहार, व्यक्तिगत सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन और भी कई चीज़ों को हम बात करेंगे। Then इसके बाद जो मध्य प्रदेश में विभिन्न स्वतंत्रता सेनानी हुए उनके भी पर्सनल चीज़ें हम पढ़ेंगे। चलिए तो हम हमारे आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और हम बात करते हैं सिवनी सत्याग्रह की, जो कि 1916 में हुआ था। आपको इसका जो क्रम है वो याद रखना है, ठीक है। इसमें इतना अधिक कुछ भी नहीं है वैसे, लेकिन मध्य प्रदेश में जो वास्तविक स्वतंत्रता संघर्ष है वो माना जाता है कि उन्नीस सौ, मतलब उन्नीसवीं सदी से ही स्टार्ट हो गया था और उसका जो शुरुआत है वो जबलपुर से हुई, जब होम रूल आंदोलन का गठन किया गया, ठीक है। होम रूल हमें पता है भारत में भी इस समय जो है स्वतंत्रता संघर्ष चल रहा था, तो उसी का पार्ट बनकर जो है मध्य प्रदेश में भी संचालित हो रहा, तो ये जबलपुर में होम रूल की काय, होम रूल निकाय का गठन किया गया। अब हम चर्चा करते हैं हमारे मुख्य टॉपिक की असहयोग आंदोलन के बारे में। असहयोग आंदोलन का आपको ईयर याद रखना है। चलिए तो हम इसको मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में समझने से पहले हमें इसका एक बैकग्राउंड, इसका पृष्ठभूमि समझना ज़रूरी है कि एक्चुअल में क्या था असहयोग आंदोलन और किन परिस्थितियों के कारण ये उत्पन्न हुआ था और कहाँ से इसका और किस प्रकार से संचालन हुआ था। तो असहयोग आंदोलन जो है वो अहिंसक असहयोग पर आधारित था, अर्थात अर्थात जो अंग्रेज़ों के जो विभिन्न अत्याचार थे उनके क्रम में उनका असहयोग करना। तो इसके प्रमुख कारण क्या थे कि प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव हुआ था, हमें पता है 1914 से 1918 के बीच में प्रथम विश्व युद्ध हुआ था और ब्रिटिशर्स ने भारतीयों को भी उसमें झोंक दिया था, तो इसके कारण महंगाई बढ़ गई थी। कस्बों और नगरों में रहने वाले मध्यम एवं निम्न वर्गीय लोग, दस्तकार, मजदूर सभी परेशान थे महंगाई से, खाद्यान्न की कमी हो गई थी, मुद्रास्फीति बढ़ गई थी और इसमें इस समय क्या है महामारी भी फैली हुई थी, सूखे की स्थिति थी कुछ क्षेत्रों में, तो इससे यहाँ की जनता में जो था आक्रोश था। रोलेट एक्ट के कारण, रोलेट एक्ट भी एक कारण था कि 1919 में एक एक्ट आया था कि बिना किसी गवाह और सबूत के जिसकी इच्छा होती थी ब्रिटिशर्स को उसको अरेस्ट करके जेल में डाल सकते थे, यहाँ तक कि सज़ा भी देते थे। हंटर कमीशन जब जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण हमें पता है जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो किस तरीके से जनरल डायर ने एक शांति जो सब सभा आयोजित हो रही थी उसमें गोलियां चलाई थी और फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए एक हंटर कमीशन गठित किया गया था जिसने इसकी जांच करी थी कि एक्चुअल में इसका रीज़न क्या है। तो इन्होंने उसमें ऐसे फैक्टर रखे थे कि यार बहुत ही कम लोग मरे हैं, इस प्रकार से चीज़ें थी। और जो जनरल डायर था जिसने गोली चलाई थी उसको ब्रिटिश में जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है उसने सम्मानित किया था, तीस हज़ार पौंड की धनराशि एकत्रित करके उसे दी थी, अर्थात गिफ्ट दिया था। अर्थात उनकी नज़रों में उसका ये जो कार्य था काफ़ी अच्छा था। तो इससे भी यहाँ की जनता में जो था आक्रोश था। 1919 का मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था, जिससे कि लो जो कांग्रेस के दल के लोग थे वो सहमत नहीं थे। अब यहाँ पर हम कांग्रेस की बात कर रहे हैं, मतलब हम इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात कर रहे हैं, जिसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी में की गई थी और कई उदारवादी नेता और जो हम कहें गर्मपंथी लोग उससे जुड़े हुए थे और वो काफ़ी अच्छी पृष्ठभूमि को तैयार कर रहे थे। तो इस प्रकार कई रीज़न थे। पंजाब में दमन चक्र चलाया जा रहा था और महात्मा गांधी का उदय हो गया था। वो कई ऐसे एक्सपेरिमेंट कर रहे थे जिससे कि अंग्रेज़ों को झुकना पड़ रहा था और साथ में ही जनता का उनके ऊपर जो विश्वास है वो बढ़ता जा रहा था। तो ये सभी कारण थे असहयोग आंदोलन के। और असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि कहीं हद तक जो है खिलाफत आंदोलन से भी जुड़ी हुई है। अब खिलाफत के बारे में आपको यही बताना चाहेंगे, ये वैसे तो मुस्लिमों का आंदोलन था, क्योंकि मुस्लिम जगत में तुर्की के खलीफा को अपना धार्मिक प्रमुख मानता था संपूर्ण मुस्लिम जगत। तो प्रथम विश्व युद्ध में क्या हुआ था कि जो तुर्की था उसने ब्रिटेन के विरुद्ध जर्मनी और ऑस्ट्रिया का साथ दिया था। अब जब युद्ध समाप्त हो गया तो ब्रिटेन ने बदले स्वरूप तुर्की पे कठोर रवैया अपनाया, वहाँ पर जो खलीफा का पद था उसको समाप्त कर दिया। इस प्रकार से वहाँ के कुछ इश्यूज थे जिसको लेकर मुस्लिम जगत क्या कर रहा था, विरोध कर रहा था और उसी के परिप्रेक्ष्य में भारत में भी खिलाफत कमेटी का गठन जो है किया गया था। खिलाफत कमेटी की बात करें तो अली बंधु थे, मोहम्मद अली थे, शौकत अली, मौलाना आज़ाद, अजमल खान और हसरत मोहानी के नेतृत्व में जो है खिलाफत कमेटी का गठन किया था, जिसका उद्देश्य क्या था कि तुर्की के प्रति ब्रिटेन के रवैये को बदलने के लिए ब्रिटेन पर दबाव डालना। अब महात्मा गांधी ने यहाँ पर उन लोगों से भी बात करी और हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने की कोशिश करी और खिलाफत और असहयोग आंदोलन को साथ में चलाने की कोशिश करी। तो इस प्रकार से खिलाफत से भी जुड़ा हुआ था। तो इसी परिप्रेक्ष्य में जो है असहयोग आंदोलन की जो है रूपरेखा तैयार की गई। अगर हम असहयोग आंदोलन की बात करें तो फरवरी जो फर, फरवरी दो हज़ार उन्नीस सौ बीस जो है, इसमें हिंदू मुस्लिम के एक संयुक्त प्रतिमंडल ने उस समय के तत्कालीन वाइसराय से मुलाकात की और खिलाफत के प्रश्नों को हल करने की मांग की, जिस पर किस जो वाइसराय उसने कोई निर्णय नहीं लिया। इस प्रकार से जो मई 1920 का जब समय आता है तो तुर्की के साथ सेब्रिस की संधि कर लेता है, कौन, ब्रिटेन कर लेता है, उस मुद्दे को हल करने की कोशिश करता है।
तो केंद्रीय खिलाफत समिति का अधिवेशन इलाहाबाद में जब होता है तो इस अधिवेशन में स्कूल, कॉलेज तथा न्यायालयों का बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया और गांधी जी को आंदोलन का नेतृत्व करने का दायित्व सौंपा, क्योंकि वो ब्रिटिशर्स की कुछ नीति से जो है संतुष्ट नहीं थे। इसी मुद्दे को लेकर जो है 1 अगस्त 1920 को खिलाफत आंदोलन की शुरुआत होती है। आपको ये तारीख भी याद रखना है, 1 अगस्त 1920। और जिस दिन खिलाफत आंदोलन की शुरुआत होती है इसी दिन जो है बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु भी होती है। अब यहाँ पर जो है खिलाफ जो असहयोग आंदोलन है उसके दो लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं। एक रचनात्मक कार्यक्रम निर्धारित किया जाता है कि तिलक के नाम पर एक राजकोष का गठन किया जाता है, ठीक है, राजकोष व जिसमें एक करोड़ की राशि निर्धारित करने का लक्ष्य रखा जाता है और इस राशि से वो असहयोग आंदोलन को संचालित करते हैं। एक करोड़ स्वयंसेवकों की भर्ती का लक्ष्य रखा गया और बीस हजार लाख सॉरी बीस लाख चरखे वितरित किए गए, क्योंकि जो असहयोग आंदोलन का एक मुख्य मुद्दा विदेशी वस्तु जो वस्तुएं हैं उनका बहिष्कार करना भी था। तो अंग्रेज़ जो ब्रिटिशर्स रहते थे वो क्या करते थे, भारत से ही कच्चे माल ले जाकर वहाँ पर जो कपड़ा बनाते थे वो महंगे दामों पे भारत में सेल करते थे या फिर वहाँ के मार्केट को उठा मतलब यहाँ पर थोपा जाता था। तो इसीलिए इन्होंने निर्णय लिया था कि हमें अगर अंग्रेज़ों की कमर तोड़नी है तो हमें उन विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना होगा जो बाहर से जो है आयात होती हैं। इसीलिए 20 लाख चरखे वितरित किए गए कि हम अपना कपड़ा खुद बनाएं और ध्वंसात्मक कार्यक्रम निर्धारित किए गए कि हमें क्या करना चाहिए। तो सितंबर, आपको ये तारीख याद रखना है, सितंबर 1920 में इसी परिप्रेक्ष्य में कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस था वो हर साल अपने अधिवेशन किसी न किसी जगह पर आयोजित करता था। चूँकि असहयोग मामला गर्म चल रहा था इसीलिए इन्होंने एक विशेष सत्र का आयोजन किया। कहाँ पर? कलकत्ता में। और इसके जो अध्यक्ष है वो बनाए गए लाला लाजपत राय को। और इस अधिवेशन में कांग्रेस ने पंजाब एवं खिलाफत के मुद्दे को हल किए जाने तथा स्वराज की स्थापना होने तक असहयोग कार्यक्रम चलाने की स्वीकृति प्रदान की और ये कुछ निर्णय लिए गए। क्या निर्णय लिए गए तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि भैया सरकारी शिक्षण संस्थानों का बहिष्कार कर दिया जाए, अर्थात सरकारी वहाँ पर उस वक्त मतलब है कि जो अंग्रेज़ों के अधिकार में है। न्यायालयों का बहिष्कार किया जाए, पंचायत और न्यायालयों का बहिष्कार आप कर रहे हो तो आपको न्याय करना है तो पंचायतों के माध्यम से करो। अगर आप सरकारी शिक्षण संस्थान बंद कर रहे हो तो आपको राजनीतिक शिक्षण संस्थाएं खोलनी चाहिए और काफ़ी खोले गए थे। विधान परिषदों का बहिष्कार करें, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना तथा इसके स्थान पर खादी के उपयोग को बढ़ावा देना, सरकारी उपाधियां तथा अवैतनिक पदों का परित्याग करना।
सरकारी सेवाओं का परित्याग करना, इस प्रकार से कई जो है कार्यक्रम जो है निर्धारित किए गए और कि हम असहयोग आंदोलन में ये कार्यक्रम जो है स्टार्ट करेंगे। फिर इसी प्रकार जो है छब्बीस, छत्तीसवां जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस का छत्तीसवां जो अधिवेशन है इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वो दिसंबर 1920 में आयोजित किया गया और नागपुर में आयोजित किया गया। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो सी वी राघवाचार्य थे। और इस अधिवेशन में उन्होंने ये कहा कि हम असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम कार्यक्रम का अनुमोदन करेंगे। ठीक है, इस प्रकार से कई लक्ष्य निर्धारित करें और पंद्रह सदस्यीय कांग्रेस कार्यकारिणी समिति बनाई जो कि रोजमर्रा के कार्यों को देखेगी और साथ में ही प्रांतीय स्तर पर भी असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई। और इस दौरान जो महात्मा गांधी है उन्होंने देशों के, मतलब जो भारत देश है उसके विभिन्न जगहों का दौरा किया। तो अब इसी परिप्रेक्ष्य में ये असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि थी, हम मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में समझने की कोशिश करते हैं। तो महात्मा गांधी ने असहयोग और खिलाफत आंदोलन की घोषणा जब की तो राज्य में प्रभाकर डुंडीराज जाटव तथा अब्दुल गफ्फार खान ने खिलाफत आंदोलन को संगठित किया। 20 मार्च 1919 को खंडवा में मध्य प्रांत की राजनीतिक परिषद की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता दादा साहब खारपड़े ने की, जिसमें रॉलेट एक्ट विरोधी प्रस्ताव पारित किया गया। अब मध्य प्रदेश में असहयोग आंदोलन की अगर बात करें तो महाकौशल के क्षेत्र, जो क्षेत्र है वहाँ पर इसका सर्वाधिक जो है प्रभाव देखा गया। सितंबर 1920 में जब कोलकाता में अधिवेशन हुआ था, हमने आपको बताया था कोलकाता में अधिवेशन हुआ था, विशेष सत्र का आयोजन किया गया था, तो वहाँ पर जो प्रस्ताव पारित किया गया उसके तहत असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई। ये सारी चर्चा जो है हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं। ये चलिए अब स्वागत अध्यक्ष जमनालाल बजाज और इसके अध्यक्ष, ये हम इसकी बात कर चुके हैं, ये छत्तीसवां आईएनसी का बारे में दे रखा है। अब पंडित विष्णु दत्त शुक्ल ने जब इस दौरान यह तय किया गया कि हमें विभिन्न उपाधियां छोड़नी है, तो महात्मा गांधी ने जो कैसर हिंद की उपाधि दी थी अंग्रेज़ों के द्वारा, उसको त्याग कर दिया था। इस प्रकार से कई और जो है स्वतंत्रता सेनानियों ने भी अपनी उपाधियों का त्याग किया था। अगर मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में बात करें तो पंडित विष्णु दत्त शुक्ल ने राय बहादुर और ऑनरेरी मजिस्ट्रेट की उपाधि छोड़ने की घोषणा की थी। अब असहयोग आंदोलन के दौरान जो महात्मा गांधी है वो सबसे पहले आए कहाँ पर? छिंदवाड़ा में। अब ये क्वेश्चन हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि असहयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी सबसे पहले कहाँ आए, तो कहाँ आए? छिंदवाड़ा में आए। और 5 मार्च 1921 को गांधी जी का आगमन जबलपुर में हुआ। इसके साथ कौन-कौन थे? तो कस्तूरबा गांधी थे और खिलाफत आंदोलन के जो सदस्य थे अली बंधु, जो कि थे शौकत अली और मोहम्मद अली, ये जो है यहाँ के भ्रमण पे आए थे। और इस समय महाकौशल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित सुंदरलाल तपस्वी, ये जो थे यहाँ के अध्यक्ष थे। जबलपुर में आंदोलन का नेतृत्व हिंद के गांधी कहे जाने वाले गोविंद दास ने किया था और बीस हजार रुपये एकत्रित किए। हमने कहा है ना, कि गांधी जी ने एक करोड़ रुपए का तिलक स्वराज फंड स्थापित किया था, तो उसके तहत इन्होंने विभिन्न जो देशवासियों से पैसे भी मतलब रुपए लिए थे, हम जिसको फंड बोल सकते हैं, स्वराज फंड। तो मध्य प्रदेश से बीस हज़ार रुपये लगभग एकत्रित हुए थे और राजा गोकुलदास परिवार में से किसी ने दस हज़ार रुपये उस समय दिए थे। और अगर हम बात करें जब गांधी जी जबलपुर दौरे पर थे तो उस समय ये जो है जो उस समय नगर के धनी व्यापारी नागरिक थे, श्याम सुंदर भार्गव जी की कोठी खजांची में ये रुके थे। तो ये बातें आपको याद रखना है। अब हम इंदौर में असहयोग आंदोलन की बात करें तो राष्ट्रीय कांग्रेस की शाखा अध्यक्ष के जो थे अर्जुन लाल सेठी थे। उस समय क्या किया था, जब आंदोलन संचालित हो रहे थे तो विभिन्न प्रांतों में जो है कांग्रेस की कमेटियां बनाई थी और उनके पर्टिकुलर अध्यक्ष थे और वही जो है असहयोग आंदोलन का जो है संचालन कर रहे थे। अब असहयोग आंदोलन में क्या-क्या करना है तो हम ऊपर पढ़ चुके हैं। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना है, राष्ट्रीय शिक्षण संस्थानों की स्थापना करनी है और पंचायतों के माध्यम से न्याय करना है। इस प्रकार से जो है तो इंदौर में संचालन कौन कर रहे थे तो अर्जुन लाल सेठी का नाम आपको याद रखना है। अब आइए हम चलते हैं भोपाल में। भोपाल में असहयोग आंदोलन की क्या रूपरेखा रही तो भोपाल में असहयोग आंदोलन के पहले ही जो है काफ़ी आंदोलन संचालित हो रहे थे। आर्य समाज की स्थापना भोपाल में मित्र सभा 1890 के नाम से स्थापित की गई थी और श्री मदन लाल बिस्मिल जो है आर्य समाज के नेता के रूप में भोपाल में जन जागृति लाने का कार्य करने लगे। उन सितंबर 1921 में गांधी जी जब भोपाल आए तो इन्होंने तो इसमें कुमारी मीराबेन एंड्रूज महादेसाई महादेव भाई देसाई जो थे इनके साथ में थे। अर्थात गांधी जी ने जो है 1921 में भोपाल की यात्रा भी की थी। और अगर भोपाल अगर हम भोपाल की बात करें तो इस समय किन लोगों ने अपना योगदान दिया था असहयोग आंदोलन में, विदेशी माल का बहिष्कार किया था इन्होंने। हकीम श्री सैयद हुसैन जी, नजमा दादा, श्री सैयद हामिद हुसैन रिजवी, श्री शंभू दयाल कुमार इत्यादि ने करा था। और इनमें हमें एक विशेष नाम याद रखना है बाई अम्मान का, जो कि भोपाल की थी, मुस्लिम थी और इन्होंने पर्दा त्याग कर जो है असहयोग आंदोलन का खुलकर इसमें भाग लिया था और काफ़ी अपना योगदान दिया था। तो बाई अम्मान हो सकता है एग्ज़ाम में अब आपसे पूछ लिया जाए कि कहाँ से थी या फिर इसने इन्होंने किन आंदोलन में भाग लिया था। इसी प्रकार सीहोर में जो है कोतवाली के सामने असहयोग आंदोलन के रूप में ही विदेशी सैन्य कैंप की होली जलाई गई। 1925 में भोपाल में गोविंद शास्त्री के परामर्श से विट्ठल दास बजाज के मकान में कांग्रेस कमेटी की स्थापना की गई और इसी मकान के निचले हिस्से में खादी भंडार की भी स्थापना की गई। अगर हम ग्वालियर में भी असहयोग आंदोलन की बात करें तो इसके पहले ही कहीं कार्य जो है किए जा रहे थे। और रीवा में जो लाला साहब सी ने भारत भाता नामक पत्र निकाला था। अब कुल मिलाकर बात करें तो सभी जगह <clears throat> जो है असहयोग आंदोलन का संचालन किया गया था, लेकिन मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में मुख्य रूप से महाकौशल अर्थात जो जबलपुर, नरसिंहगढ़, मंडला, वाला जो क्षेत्र था जिसमें भोपाल भी आ जाता है, वो ज़्यादा एक्टिव था, ठीक है। इस समय लगभग 35 वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी थी गांधी जी के आह्वान पर। कौन कौन से थे? तो नाथूराम मोदी, ज्ञानचंद्र वर्मा, ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान, शिव प्रसाद वर्मा और अनोखेलाल शर्मा ने। और कुछ लोगों ने अपनी गिरफ्तारियां भी दी थी, जैसे माखनलाल चतुर्वेदी, सुंदरलाल तपस्वी, महात्मा भगवान दीन, लक्ष्मीचंद्र जैन, फकीर सिंह बारेलाल इत्यादि ने अपनी जो है गिरफ्तारी भी दी थी। आ, महात्मा भगवानुद्दीन के बाद जो है यहाँ पर कॉमा आएगा, आना चाहिए, लक्ष्मी चंद्र जैन और फकीर सिंह बारेवाल। चलिए अब जो पंडित नाथूराम व्यास है, इन्होंने झांसी में भाषण दिया था, जिसके बाद इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। और जो सरकार है उन्होंने असहयोग आंदोलन पे अपना कंट्रोल करने के लिए जबलपुर के कर्मवीर, लोकमत, कौशल, स्वतंत्र हिंदुस्तान, युगांतर नामक पत्र को बंद करवा दिया था। और वैसे तो ये आंदोलन पूर्ण रूप से अहिंसक था, अर्थात गांधी जी का ये स्पष्ट निर्देश था कि हमें जो है अहिंसा किसी भी कीमत पर नहीं करनी है, नहीं तो हमारा आंदोलन कमज़ोर हो जाएगा। और गांधी जी का ऐसा मानना था कि अगर हमने एक साल तक अहिंसात्मक रूप से काम करा, अपना आंदोलन चलाया, तो निश्चित रूप से हमें स्वराज की प्राप्ति हो जाएगी। हालांकि फिर आप सभी लोग जानते हैं कि इसी घटनाक्रम में चोरा चोरी की घटना एक हो गई थी, जिसके कारण कि असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ा था। अब हम असहयोग आंदोलन की बात करें और चोरी चोरा कांड की बात ना करें तो ये गलत होगा। अगर हम पहले तो आपको बता दें कि अभी जो पीएससी का 2020 का एग्ज़ाम हुआ था प्री का, उसमें क्वेश्चन पूछा था कि किस घटना को भी हाल ही में 100 वर्ष कंप्लीट हो रहे हैं, तो वो थी चोरा चोरी की घटना, जो कि 5 फरवरी 1922 को घटित हुई थी और इसका जो है शताब्दी वर्ष मनाया गया था। अब ये घटना कहाँ की थी, हम इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो चोरा चोरी की जो घटना है वो 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर, उत्तर प्रदेश, गोरखपुर जिला उत्तर प्रदेश में घटित हुई थी। अब इस घटना में क्या हुआ था, हमने कहा है कि विभिन्न जो है असहयोग आंदोलन के पॉइंट डिसाइड किए गए थे कि हमें ये इन कामों पॉइंट पर काम करना है। तो कुछ स्वयंसेवक जो है आ, विरोध कर रहे थे, किसका, खाद्यान्न में हुई वृद्धि का और शराब की बिक्री में जो मूल्य वृद्धि हुई थी उसका विरोध कर रहे थे, शांतिपूर्ण तरीके से कर रहे थे। तो प्रदर्शनकारियों के जत्थे पर क्या करा, पुलिस ने हमला कर दिया।
ठीक है, पुलिस ने क्या करा, उन लोगों के साथ मारपीट शुरू कर दी। तो जब मारपीट पुलिस वालों ने स्टार्ट करी तो प्रदर्शनकारियों के एक जत्थे ने पुलिस पर हमला कर दिया, पुलिस ने गोली चला दी। जब पुलिस ने गोली चलाई तो सभी जनता उत्तेजित हो गई और पुलिस वाले क्या करा, सिपाही भागकर थाने में घुस गए, क्योंकि वो थाने के सामने प्रदर्शन कर रहे थे और थाने में घुस गए और भीड़ ने क्या करा, थाने में आग लगा दी। और एक और इस हिंसक घटना में जो है बाईस पुलिसकर्मी जो है मारे गए, शहीद नहीं कहेंगे, मारे गए। ठीक है, तो इस घटना से क्या हुआ, जब गांधी जी ने फिर बारदोली जग, उस समय गांधी जी जो थे बारदोली में थे और इन्होंने जो है इस असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया। हिंसात्मक गतिविधि के कारण अपनी कार्य समिति में घोषणा करी और असहयोग आंदोलन को जो है वापस ले लिया। तो इस प्रकार से असहयोग आंदोलन जो है समाप्त हो गया। तो दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हमने असहयोग आंदोलन की बात करी। I think आपको सारे फैक्ट इसके क्लियर हो गए होंगे। हाँ, यहाँ पर एक बात और बताना चाहेंगे कि इस समय क्या हुआ था, जब असहयोग आंदोलन हुआ था तो गांधी जी को छः वर्ष की सज़ा सुनाई गई थी। ठीक है, किसको? गांधी जी को छः वर्ष की जो है सज़ा सुनाई गई थी। गांधी जी को छः वर्ष की सज़ा सुनाई गई थी और उन्हें कठोर कारावास की सज़ा सुनाई गई थी। तो स्वास्थ्य संबंधी कारणों से क्या हुआ था, गांधी जी को पाँच फरवरी 1924 को रिहा कर दिया गया था। अब हम यहाँ पर ये आपको फैक्ट इसलिए बता रहे हैं जाते जाते आखिरी में, क्योंकि हमारे मध्य प्रदेश में इसके बाद एक महत्वपूर्ण घटना हुई थी, जबलपुर का झंडा सत्याग्रह, जिसके बारे में हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो गांधी जी को जब गिरफ्तार कर लिया गया था तो जो कांग्रेस के अन्य सदस्य थे उन्होंने उनको उसके लिए जो है योजना बना रहे थे। तो उसी के परिप्रेक्ष्य में मद, जो मध्य प्रदेश है वहाँ पर सत्याग्रह हुआ था जबलपुर में 1923 में, जिसको नाम दिया गया झंडा सत्याग्रह। वो क्या है, कैसे उसकी रूपरेखा बनी, वो सब हम जो है नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर हम आपसे कहना चाहेंगे, अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर आपको कुछ ऐसा लगता है, हमें सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.